यहाँ पर इग्नू की तरफ से कि टेंटेटिव date शीट तो रिलीज़ कर दी गई है पच्चीस मई 2022 की। यहाँ पर नोटिफिकेशन जिसमें कि कुछ त्रुटियाँ यहाँ पर मेंशन की गई, मतलब कुछ कमियाँ हैं, कुछ चेंजेस की जाएगी इस डेट शीट में। बट स्टिल क्या बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी एग्जामिनेशन को लेकर इस डेट शीट को लेकर के क्वारी है। तो आज के फिर से मैं छब्बीस मई 2022 से आज तो मैं इस क्वारी को सोल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ कि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी की पूछ रहे हैं मेरे को कमेंट सेशन में कि सर कौन कौन विद्यार्थी एलिजिबल है इस एग्जाम में अपेयर होने के लिए और किस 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 विद्यार्थी को हॉल टिकट रिलीज़ किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, एग्जामिनेशन फॉर्म किस किस को भरना होगा, जिन्होंने पहले से ही भर रखा है क्या उनको भी भरना होगा, या जिन विद्यार्थियों ने फीस पहले से पेमेंट करके दोबारा से पेमेंट करनी पड़ेगी, बहुत सारी क्वेरी आई इसके रिगार्डिंग। तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपके हॉल टिकट, कौन कौन विद्यार्थी एलिजिबल एग्जामिनेशन में अपेयर होने के लिए और कौन कौन विद्यार्थी एग्जाम नहीं दे सकता, कौन कौन और जिन विद्यार्थियों को यहाँ पर मेंशन नहीं है डेट शीट में बट फिर भी आपको एग्जाम देना है तो क्या वो प्रॉब्लम किस प्रकार से सोल्व होगी इस वीडियो के माध्यम से ये मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बता दूँ आपको, यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस मेंशन की कि आपके डेट शीट के रिगार्डिंग। इससे पहले वाली वीडियो मैंने पहले से एक्सप्लेन कर दिया था, अगर आपने नहीं देखी तो उससे पहले जाकर देख सकते हो आप, ठीक है, जिसमें कि मैंने साफ साफ मेंशन कर रखा कि कौन कौन विद्यार्थी एलिजिबल है, कौन कौन विद्यार्थी एलिजिबल नहीं है और क्या क्या गाइडलाइंस यहाँ पर मेंशन कर रखी है। तो यहाँ पर साफ साफ मेंशन किया गया है कि एग्जामिनेशन से पहले अगर किसी प्रकार के चेंजेस करवाना चाहते हो आप चेंजेस करवा सकते हो, और जो विद्यार्थी वही विद्यार्थी एलिजिबल है जिन विद्यार्थियों के मार्च 2022 में जो एग्जाम हुआ था, अब क्या है 2019 सेशन के विद्यार्थी हो, बैकलॉग के विद्यार्थी हो, या फिर आपका एग्जाम नहीं हुआ है, या फिर मार्च में जिन्होंने एग्जाम दिया है बट किसी कारणवश उस सब्जेक्ट में फेल हो चुके हैं, बट फिर भी क्या आपको मौका दिया गया है तो आप एग्ज़ाम दे सकते हो, मतलब कि आप एलिजिबल हो एग्ज़ाम देने के लिए, ठीक है। अब मैं जैसे पेज को स्क्रॉल डाउन करूँगा, स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं कि आपको सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया दैट मीन्स आपका ना तो हॉल टिकट रिलीज़ करे होगा और ना ही आप एग्जामिनेशन में अपेयर होंगे। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, जिसकी लास्ट डेट क्या है तीस जुलाई यहाँ पर मेंशन की गई इग्नू की तरफ से। दैट मीन्स तीस जुलाई 2022 तक के आप एग्जामिनेशन मतलब रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, उसके बाद आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। हाँ, आप एग्जामिनेशन ऑफलाइन के माध्यम से रिक्वेस्ट कर कर उसके बाद हो सकता है कि आपको क्या रजिस्ट्रेशन करवा दिया जाए, बट कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर फिर जैसे ही पेज को स्क्रॉल डाउन करूँगा, ये जो कॉलम में जो कोर्स मेंशन किया गया ना, यहाँ पर आप देख रहे हो, ये कोर्सेज उन विद्यार्थियों के लिए जिनके एग्जाम जो होंगे वो एमसीक्यू में कंडक्ट किया जाएगा। मतलब कि जो आपके जो एग्जाम जो होगा ना वो ओ एम आर सीट में कंडक्ट किया जाएगा। आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, चार में से एक करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना पड़ेगा और देन आपको क्या उसी के रिगार्डिंग आपको वो मतलब आपको नंबर दिए जाएंगे। फिर जैसे ही पेज को स्क्रॉल डाउन करूँगा, इनमें से अगर आपका मेंशन नहीं किया गया, आपका कोर्स कोड मेंशन नहीं है, कोर्स मेंशन नहीं है, तो आप क्या वेट कर सकते हो, क्योंकि ये टेंटेटिव डेट शीट है, ओरिजिनल डेट शीट नहीं है। हो सकता है मिस्टेक हो बहुत सारी, तो उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
जब भी कोई भी अपडेट आती है आपके हॉल टिकट से ओरिजिनल date शीट आपकी क्या इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, वहाँ पर क्या रिलीज़ कर दिया जाएगा। और ये जो वो विद्यार्थी है जो एलिजिबल एग्जामिनेशन को देने के लिए जुलाई 2022 Session में, तो आप देख लेना एक बार, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। यहाँ पर मैंने पहले ही बता दिया, आपका जो एग्जाम स्टार्ट होने वाला है ना, वो आपका स्टार्ट होगा आपका बाईस सात दो हज़ार बाईस से स्टार्ट होने वाला है और आपका जो ख़त्म होगा वो एक नौ दो हज़ार बाईस को आपका ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। अगर ये क्वेरी थी जो मैंने कोशिश करी सोल्व करने की, बट फिर भी आपको लगता है ना, सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, उससे पहले आपको Assignment सबमिट करना होगा, जिससे कि आपको एक टेंशन ख़त्म हो जाएगी। बुक नहीं मिली तो आप बुक अपने रीजनल सेंटर पर जाओ यार। रीजन अगर आपको पोस्ट ऑफिस के माध्यम से नहीं मिले, सबसे पहले अपना स्टेटस देखो स्टडी मटेरियल का, अगर स्टेटस अपडेट हुआ है देन आपका आ सकता है। अगर आपका स्टेटस ही अपडेट नहीं है तो फिर आपको जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। स्टेटस अपडेट हुआ है बट स्टिल आपको मतलब आपने मेल भी कर रखी है बट आपको बुक आपको प्रोवाइड नहीं हुई, तो आप क्या अपने रीजन सेंटर पर जाओ, जो भी आपका रीजन सेंटर है वहाँ पर जाकर क्या अपनी बुक स्टडी मटेरियल प्राप्त करो और प्लस और प्लस में अपना Assignment जरूर सबमिट करो। प्लीज़ सभी से रिक्वेस्ट है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी जो क्या है मतलब Assignment सबमिट नहीं करे, वो एक्सटेंडेड होने का वेट करते हैं, इसकी डेट को एक्सटेंडेड किया जाएगा फिर दम फिर हम सबमिट करेंगे, ऐसा मत करो, फ़ायदा कुछ नहीं है, आपको भागा दौड़ी करनी पड़ेगी, इससे आपको ही परेशानी है, ठीक है। तो Assignment सबमिट कर लो, जिससे कि एक टेंशन तो ख़त्म हो जाएगी ना कम से कम, ठीक। और रजिस्ट्रेशन आप करवा लेना टाइम पर, और रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद आपको हॉल टिकट का वेट करना पड़ेगा, जो क्या एग्जामिनेशन से सात दिन पहले आपको इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट पर उसकी लिंक मिल जाएगी, एक्टिवेट हो जाएगी, आप वहाँ से क्या हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हो। हॉल टिकट मैंने साफ साफ बता देता, हॉल टिकट आपको ले जाना होगा या प्रिंट आउट निकलवा सकते हो, वहाँ पर आपको फ़ोटो पेस्ट करनी होगी, फ़ोटो के नीचे सिग्नेचर, और वहाँ पर सब चीज़ आपको मेंशन रहेगा। और एग्जामिनेशन सेंटर जो आपने चॉइस कर रखा है वो आपके एक दिन पहले आपको विजिट कर लेना, जिससे कि आपको लोकेशन का पता लग सके, अंदाज़ा लग सकता है कि हाँ मेरा एक सेंटर यहाँ पर गया है और आप एग्ज़ाम देने में लेट ना हो। क्योंकि पोस्ट पिछली बार क्या हुआ था, कोविड नाइन्टीन की वजह से क्या है, जो मार्च में जो एग्ज़ाम कंडक्ट किए गए थे, बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी जो एग्जामिनेशन देने में लेट पहुँचे थे, जिनका क्या एग्ज़ाम छूट भी गया था। तो आपके एक दिन पहले ही, क्योंकि एग्जामिनेशन सेंटर पर आपको आधे घंटे पहले विजिट करना पड़ता है, तो आधे घंटे पहले आपको विजिट करना होगा, हर एक चीज़ को चेक कर लेना होगा कि जो जो चीज़ें आपकी जो नीड नीड है उन सब चीज़ को कि वो है या नहीं है, सबको आपको चेक कर कर जब जाकर आपको एग्ज़ाम सेंटर पर जाना होगा। तो ये छोटी सी क्वेरी थी, अगर फिर भी लगता है ना आपको कि कोई दिक्कत है या कोई परेशानी है, कुछ भी क्वेरी है, तो आप एक बार कमेंट सेक्शन में लिखना, मैं कोशिश करूँगा उस क्वेरी को दूर करने की, ठीक है। तो आज के लिए धन्यवाद।